रॉयल चैलेंजर्स बेंगलूरू की टीम में आखर निकर चुके दिनेश कार्थिक अपने पुराने दिनों की शानदार जलक दिखा रहे हैं कार्थिक ने अभी तक एक फिनिशर का रोल बाखो भी निभाया है जब वो निचले करम पर बैटिंग के लिए आते हैं तो कुछी ओवरो का मामला बाकी होता है कार्थिक इनी चंद गैंदों पर अपना रंग जमा रहे हैं अपने ताजा मुकाबले में उन्होंने चिन्दने सूपर किंग्स के खिलाब 14 गैंदों पर 34 रंग की शानदार पारी के लिए बले ही वो मैज जिताने में चुप गए लेकिन उन्होंने जड़ेजा एंड कंपनी के रौंटे जरूर खड़े कर दिये थे कार्तिक और सुएश की पारियों के बदौलत RCB हैरत अंगेज धंग से टार्गेट के करीब आ चुका था कार्तिक ने इस मुकाबले से इस बात पर अपनी राय दी थी कि वो इस सीजन में किस टीम को विजिता के तौर पर देख रहे हैं आपको पता दे कार्तिक ने IPLT20.com पर हस्ते हुए कहा मैं वविश्वारी करने वाला आदमी नहीं हूँ लेकिन मुझे कहना होगा कि केंप में मूर काफी अच्छा है और मुझे लगता है हम सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं हम अच्छे स्पेस में हैं तो निश्चित तोर पर फिलाल हम प्रत्योगिता में दावेदार हैं RCB भले ही ये मुकाबला हार गई हो लेकिन उसने जो पिछले तीन मैं जीते उनमें दिनेश कार्तिक ने एम भूमी का निभाई थी आपको बता दे जब कार्तिक से पूछा गया कि वो बैटिंग करने से पहले क्या रननीती अपनाते हैं तो उन्होंने कहा इस सब आलातों का जायजा लेने के बारे में है मैं अपने अनुबह का इस्तमाल करते हुए उलतिन विकिट पर अपना बैस देने की कोशिश करता हूँ मुझे सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की है कि मुझे पूरी इस फृस्ता दी गई है और मैं अपना बैस देने की कोशिश कर रहा हूँ जानकारी के लिए बता दे इस साल कार्थिक को मेगा आउक्शन में साड़े पांच करोड़ रुपे की रकम पर लिया गया है वो लोर ओर्डर में बैटिंग करते हैं और विकिट कीपर का रोल भी अधा करते हैं इस खबर विफलार इतना है बनरिया वन इंडिया हिंदी के साथ